मतलब ना लड़या करें किस तुक पर लड़ना चाहिए जोटी मोटी बाता की ना तुक पर लड़ना चाहिए ले समझदार मानसन अपने आक पर लड़ना चाहिए बना बात इस दुनिया के ना शुख पर लड़ना चाहिए आक की खात्यरी तुरुक शेतर में ये तला खून के भर गे बना चाहिए लड़ना चाहिए करिक ये त्यान इन अचाव बना चाहिए बना चाहिए देखिए हमारे माननीय मुक्यतिती मौद्दै और हमारे वरिष्ट जो मंग्तिरी हैं अधिकारीगर्ण हैं बीच-बीच में हमारे आते रहेंगे मेरा आप से सभी से अन्रोद है आप शांतिगा इसी परकार हमें माहुल पुरदाल करें और कारिय करम को आप सुनते रहें बैठते जाईए जिसको जहाँ जग है मिलती है बैठ जाईए उपर बाद कौनी खाली पड़ी है उपर से ले जाईए आप बहुत अची जगह है क्या बताया आखर में बहुत अची जगह है उस माता को कभी नहीं बूलना चाहिए और उसके बाद पिता जी ने आपकी परविश्की आपको पाला पोशा अपनाया लखाया उस पिता को माता पिता के बाद अगर फिर फर्ज बनता है उस दर्ती माता का उस देश का उस मिट्टी का जहां पर आप पले हैं पले हैं बडे हैं तीश्री कली में ये बता दिया और लास्ट में क्या बताया सबते पेल्यम फर्ज मनुष्का रे सबते पेल्यम फर्ज मनुष्का जननी मात काओ लंबा चोड़ा जीवन कोन्या गड़ी श्यात काओ ओ गड़ी श्यात काओ हिरजन भूमी में वीराने ना ख्याल गात काओ अनमाया का के उठे से मोल बात काओ रे मोल बात काओ जगनाथ की बात मान जगनाथ की बात मान मूरख भी बहुत सुधर के जो रण भूमी में देश कई उपर प्राने नो खावर कर गे यगहवन तप बजन वरत देने परले पारी उतर गे जो रण भूमी में देश कई उपरी प्राने नो खावर कर गे रे प्राने नो खावर कर गे जैहन कर दो